Hello friends, good morning to everyone. Kiran संतानवे सौ प्लस बुक से simple Interest साधारण ब्याज का टाइप वन स्टार्ट कर रहे हैं। साधारण ब्याज का टाइप वन है साधारण ब्याज ज्ञात करने पर आधारित प्रश्न। और साधारण ब्याज का सिंपल जो फॉर्मूला होता है सभी लोग जानते होंगे क्या होता है, तो साधारण ब्याज simple Interest बराबर मूलधन गुना दर बटा सौ गुना समय, ये सभी लोग जानते होंगे। या शॉर्टकट में हम कभी कभी ये भी यूज करेंगे, साधारण ब्याज क्या होता है तो मूलधन का R T percent, R into T इतना परसेंट, ये सभी लोग जानते होंगे। और भी थोड़ा सा बेसिक हम बता देना चाहते हैं, जैसे देखिए आर परसेंट की दर से, आर परसेंट की दर से टी वर्ष का साधारण ब्याज का परसेंटेज क्या होता है, तो रेट इंटू टाइम का परसेंटेज। आज फॉर एग्जांपल देखिए, पांच परसेंट की दर से तीन वर्ष, पांच परसेंट की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज का परसेंटेज कितना होगा, तो पांच गुना तीन यानी कि पांच या पंद्रह परसेंट। That means ये आपको ध्यान रखना है, पांच परसेंट की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा परसेंटेज में, तो रेट इंटू टाइम का परसेंटेज होता है यानी पांच या पंद्रह परसेंट। अब देखिए पंद्रह परसेंट है, यहाँ पर हम शॉर्टकट में लिख रहे हैं, साधारण ब्याज का परसेंटेज कितना हो गया, पांच परसेंट की दर से तीन वर्ष का पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह परसेंट को हम चाहे तो इस तरह भी लिख सकते हैं ना, पंद्रह बटा सौ। पहले हम ये आपको बता देना चाहते हैं कि जो यहाँ पर डिनोमिनेटर में रहेगा, हर में रहेगा, वो क्या होगा, मूलधन, पी फॉर प्रिंसिपल यानी कि मूलधन होगा। और यहाँ पर जो अंश में रहेगा वो क्या होगा, तो साधारण ब्याज। और अमाउंट क्या होता है, अमाउंट कहने का अर्थ मिश्र धन, मिश्र धन बराबर सभी लोग जानते हैं क्या होता है, मूलधन प्लस साधारण ब्याज होता है। यानी कि सौ रुपया मूलधन है, पंद्रह रुपया ब्याज है, तो सौ प्लस पंद्रह यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया क्या हो जाएगा, मिश्रधन हो जाएगा। अब यहां पर इसे चाहे तो आप कैंसिल भी करके लिख सकते हैं या पहले इसे ऐसे ही लिख देते हैं। देखिए मूलधन कितना हो गया, मूलधन हो गया सौ रुपया, साधारण ब्याज कितना हो गया पंद्रह रुपया, और अमाउंट कितना हो जाएगा तो सौ प्लस पंद्रह एक सौ पंद्रह। और अगर जो हम इसे कैंसिल कर दें, जैसे देखिए साधारण ब्याज का परसेंटेज क्या था, पंद्रह परसेंट था, और इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं पंद्रह बटा सौ यानी कि बीस पच्चीस सौ तीन पच्चीस पंद्रह, यानी कि ये क्या हो गया तीन बटा बीस। तो जब कठिन प्रश्न आने लगेगा, जैसे यहाँ पर सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, तो इस वेराइटी के क्वेश्चंस में आपको इसी तरह से कर लेना है जैसे हम बता रहे हैं अभी, यानी कि फ्रैक्शनल फॉर्म में भिन्न के रूप में कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए बीस आपका क्या हो जाएगा मूलधन, तीन क्या हो जाएगा साधारण ब्याज, तो अमाउंट कितना हो जाएगा मूलधन प्लस साधारण ब्याज बीस प्लस तीन यानी कि कितना हो जाएगा तेईस। अब इसको हम रेशियो में लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, मूलधन कितना है बीस रुपया, साधारण ब्याज कितना है तो तीन रुपया, अमाउंट कितना है तो बीस प्लस तीन तेईस रुपया। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। अब हम क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं टाइप वन का पहला। अब देखिए टाइप वन का क्वेश्चन नंबर पहला, किस राशि पर सरल ब्याज सात परसेंट की दर से चार वर्ष में सत्तर रुपया होगा। तो सभी लोग जानते हैं साधारण ब्याज क्या होता है, तो मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। साधारण ब्याज दिया है सत्तर रुपया होगा, एस I कितना है सत्तर रुपया, और मूलधन कितना आपसे पूछा है, किस राशि यानी मूलधन आपसे पूछा है। रेट कितना दिया है सात परसेंट यानी कि सात बटे सौ होगा, और टाइम कितना दिया है चार वर्ष में। अब इसको सोल्व करना है तो सात दहे सत्तर और उसके बाद ये पच्चीस चौके सौ, तो पच्चीस गुना दस अढ़ाई सौ। मूलधन कितना हो गया तो मूलधन हो गया आपका ढाई सौ। अढ़ाई सौ रुपया कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर पहला का ऑप्शन नंबर दूसरा में दिया है अढ़ाई सौ, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दूसरा नंबर क्या है क्वेश्चन, वार्षिक तीन परसेंट की दर से पांच सौ रुपया का दो वर्ष में सरल सूद यानी कि सरल ब्याज, सूद को आप ब्याज भी बोलते हैं, तो सरल सूद यानी कि ब्याज कितना रुपया होगा। तो सभी लोग जानते हैं साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय होता है। तो यही आपसे पूछा है साधारण ब्याज कितना होगा। मूलधन दिया है क्वेश्चन में पांच सौ रुपया, पांच सौ रुपया दिया है मूलधन, रेट कितना दिया है तीन परसेंट यानी कि तीन बटा सौ, और समय कितना दिया है तो दो वर्ष। अब इसको सोल्व करना है तो डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, पांच या पंद्रह दूनी तीस यानी कि तीस रुपया आपका simple Interest हुआ। कौन सा ऑप्शन है, तीसरा नंबर ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तीसरा नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए तीसरा, ब्लैंक स्पेस यानी कि कितने वर्ष में वार्षिक चार परसेंट की दर से चार हजार रुपया का सरल सूद यानी कि साधारण ब्याज आठ सौ रुपया होगा। तो सबसे पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय होता है। क्वेश्चन में दिया है कि सरल सूद आठ सौ रुपया होगा यानी कि simple Interest आठ सौ रुपया दिया है, और क्वेश्चन में बोला है चार हजार रुपया का यानी कि मूलधन कितना है चार हजार रुपया, और क्वेश्चन में रेट दिया है चार परसेंट की दर से यानी कि चार बटा सौ, और टाइम पूछा है आपसे टाइम क्या होगा। तो अब इसको सोल्व करते हैं, ये डबल जीरो कैंसिल कर देते हैं और एक जीरो से एक जीरो यहाँ भी कैंसिल हो जाएगा, और ये कैंसिल कर सकते हैं चार से यानी कि बीस चौके अस्सी, और ये चार पचे बीस यानी कि टाइम कितना हो गया फाइव, that means पांच वर्ष। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर तीसरा का ऑप्शन नंबर पहला में दिया है पांच वर्ष, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर देखिए चौथा, यदि नौ सौ रुपया का छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से साधारण ब्याज उसी समय के नौ सौ अठारह रुपया की सही छूट के बराबर है तो समय की गणना कीजिए। प्रश्न में दिया है कि सही छूट है जो किसके बराबर है, तो ये साधारण ब्याज के बराबर है। और प्रश्न में दिया है कि मूलधन कितना है, नौ सौ रुपया है और अमाउंट कितना है, नौ सौ अठारह रुपया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, simple Interest निकाल लेंगे। क्या होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मिश्रधन माइनस मूलधन, यानी कि नौ सौ अठारह रुपया माइनस नौ सौ रुपया, तो अठारह रुपया आपका क्या हो जाएगा, साधारण ब्याज। अब सभी लोग जानते हैं साधारण ब्याज का फॉर्मूला, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो साधारण ब्याज कितना हो गया, अठारह रुपया, मूलधन कितना है नौ सौ गुना दर कितना है छह परसेंट, यानी कि छह बटा सौ, टाइम आपसे पूछा है। अब ये डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा और नौ दूनी अठारह, उसके बाद दो तिया छह, मतलब एक एक दूनी दो और यहाँ तीन दूनी छह। अब देखिए ये तीन इधर आएगा तो एक बटा तीन हो जाएगा, यानी कि टाइम कितना हो गया एक बटा तीन वर्ष। अब इसको हम महीना में यानी कि मंथ में कन्वर्ट कर देते हैं, एक वर्ष में बारह महीना, तो एक बटा तीन वर्ष में एक बटा तीन गुना बारह, ये आपका महीना में कन्वर्ट हो गया मंथ में। अब इसको कैंसिल करते हैं, तीन चौके बारह, that means हम बोल सकते हैं चार मंथ, यानी कि चार महीना। ये कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर कितना है, चौथा, तो ऑप्शन नंबर तीसरा में दिया है चार महीना, ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पांचवा नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए फाइव, किस राशि का चार परसेंट की दर से पांच वर्ष में साधारण ब्याज सत्रह पूर्णांक चार बटे पांच रुपया होगा। तो सबसे पहले साधारण ब्याज का फॉर्मूला लिख देते हैं, क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। क्वेश्चन में दिया है साधारण ब्याज सत्रह पूर्णांक चार बटा पांच रुपया होगा, यानी सत्रह पचे पचासी चार नवासी बटे पांच, तो साधारण ब्याज दिया है नवासी बटे पांच रुपया और मूलधन आपसे पूछा है और रेट क्वेश्चन में दिया है चार परसेंट, तो चार बटा सौ, टाइम दिया है पांच वर्ष। अब इसको सोल्व करते हैं तो सबसे पहले ये कैंसिल कर देते हैं, बीस पचे सौ और ये पांच चौके बीस, चार से चार भी कैंसिल हो जाएगा, तो मूलधन आपका कितना हो गया नवासी रुपया। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर पांच का ऑप्शन नंबर एक में दिया है नवासी रुपया, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर देखिए, यदि बारह सौ रुपया का साधारण ब्याज से चार वर्ष में मिश्रधन चौदह सौ चालीस रुपया हो तो ब्याज की वार्षिक दर क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है मूलधन कितना बारह सौ रुपया है, मूलधन कितना है बारह सौ रुपया और अमाउंट यानी कि मिश्रधन कितना है चौदह सौ चालीस रुपया।
तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम साधारण ब्याज निकाल देंगे। क्या होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मिश्रधन माइनस मूलधन। तो यहाँ पर साधारण ब्याज निकालते हैं, यानी कि चौदह सौ चालीस माइनस बारह सौ, तो कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस रुपया हो गया आपका साधारण ब्याज। अब साधारण ब्याज का फॉर्मूला सभी लोग जानते हैं क्या होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो साधारण ब्याज हो गया दो सौ चालीस रुपया। और क्वेश्चन में दिया है कि मूलधन कितना, ये हमने लिखा भी है बारह सौ रुपया है मूलधन, और रेट दिया है क्वेश्चन में नहीं, रेट आपसे पूछा है तो आर रहने देते हैं, आर बटा सौ, और टाइम दिया गया है कितना, चार वर्ष में। अब इसको सोल्व करते हैं तो डबल जीरो कैंसिल कर देते हैं और बारह एकम बारह और बारह गुना बीस करने पर हो जाएगा ना दो सौ चालीस, तो ये चार पच्चीस बीस भी कैंसिल हो जाएगा, यानी कि रेट आपका कितना हो गया फाइव परसेंट, यानी कि पांच परसेंट कौन सा ऑप्शन है, छह का ऑप्शन नंबर चार में दिया है पांच परसेंट, तो ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवन नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए सेवन, वह धन ज्ञात करे जिसमें छह परसेंट साधारण ब्याज की दर से छह सौ रुपया प्रति माह आमदनी हो सके। छह सौ रुपया प्रति माह आमदनी हो सके, यानी कि एक महीना में ब्याज छह सौ रुपया, यानी कि मासिक ब्याज दिया है छह सौ रुपया, तो वार्षिक ब्याज कितना हो जाएगा, बारह गुना छह सौ, एक वर्ष में बारह महीना होता है तो बारह गुना छह सौ यानी कि बहत्तर सौ रुपया हो जाएगा। तो यहाँ पर वो सबसे पहले लिख देते हैं मासिक ब्याज। मासिक ब्याज क्वेश्चन में दिया है कितना, मासिक ब्याज कहने का मतलब क्या हुआ कि एक मंथ यानी कि एक महीना का ब्याज, प्रति माह ब्याज भी इसे लिख सकते हैं, एक महीना का ब्याज दिया है छह सौ रुपया। तो हम क्या करेंगे, वार्षिक ब्याज निकाल देते हैं। वार्षिक ब्याज क्या होगा, वार्षिक ब्याज कहने का मतलब हुआ बारह महीना का ब्याज। तो बारह महीना का ब्याज क्या होगा, एक महीना का ब्याज छह सौ रुपया, तो बारह महीना का ब्याज बारह गुना छह सौ यानी कि बहत्तर सौ रुपया आपका क्या है, बहत्तर सौ रुपया आपका ब्याज है। और बारह महीना को ही आप बोल सकते हैं एक वर्ष भी, सभी लोग ये जानते होंगे। यानी कि यहाँ पर टाइम कितना है, टाइम आपका एक वर्ष हो गया, और simple Interest कितना हो गया तो बहत्तर सौ रुपया हो गया, और रेट कितना दिया है छह परसेंट दिया है, और आपसे पूछा गया है कि मूलधन क्या होगा। तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। साधारण ब्याज कितना बहत्तर सौ रुपया, मूलधन पूछा गया है, रेट कितना है छह परसेंट यानी कि छह बटा सौ, टाइम कितना है एक वर्ष। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले ये छह से कैंसिल करते हैं, बारह छह बहत्तर, बारह सौ गुना छह करने पर बहत्तर सौ हो जाता है। अब बारह सौ गुना सौ यानी कि मूलधन आपका कितना हो जाएगा, तो वन टू और यहाँ पर फोर जीरो हो जाएगा, that means एक सौ बीस हजार रुपया। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर सात का देखते हैं, एक सौ बीस हजार रुपया दूसरा नंबर ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एट नंबर।
क्वेश्चन नंबर देखिए आठ। राम पांच परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर छह वर्ष के लिए ऋण लेता है। यदि कुल ब्याज बारह सौ तीस रुपया दिया गया हो तो बताएं कि मूल राशि कितनी है, यानी कि मूलधन आपसे पूछा है। तो सबसे पहले फॉर्मूला ही लिख देते हैं। साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो प्रश्न में दिया है कि साधारण ब्याज कितना है, यदि कुल ब्याज बारह सौ तीस रुपया दिया गया हो, मतलब बारह सौ तीस रुपया simple Interest है। मूलधन आपसे पूछा है, रेट कितना दिया है तो पांच परसेंट, और समय कितना दिया है तो समय दिया गया है छह वर्ष के लिए। और इसको सोल्व करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले ये बीस पच्चीस सौ हम कैंसिल कर सकते हैं, फिर तीन दूनी छह, दस दूनी बीस, और तीन से कैंसिल करेंगे यानी कि तीन चौके बारह, तीन एकम तीन और ये जीरो। अब मूलधन क्या हो जाएगा, चार सौ दस गुना दस यानी कि इकतालीस सौ। तो इकतालीस सौ रुपया कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर पहला में दिया है इकतालीस सौ रुपया, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइन नंबर। क्या है क्वेश्चन, कोई व्यक्ति पांच परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर पचहत्तर रुपया उधार लेता है, छह वर्ष बाद वापस की जाने वाली धनराशि क्या होगी। मतलब जो उधार लेता है वो मूलधन होता है, सभी लोग जानते हैं। छह वर्ष बाद वापस की जाने वाली धनराशि, वापस की जाने वाली धनराशि को आप अमाउंट बोलते हैं, यानी कि मिश्रधन बोलते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा है कि मिश्रधन क्या होगा, मिश्रधन बराबर क्या होता है, तो मूलधन प्लस साधारण ब्याज, सभी लोग ये जानते होंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है, क्या दिया है क्वेश्चन में कि साधारण ब्याज पर पचहत्तर रुपया उधार लेता है, यानी कि मूलधन कितना हो गया पचहत्तर रुपया, तो पचहत्तर प्लस और साधारण ब्याज आपको निकालना होगा, तो पचहत्तर प्लस जो भी साधारण ब्याज होगा ये दोनों का एडिशन आपका अमाउंट हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर साधारण ब्याज का हम फॉर्मूला लिखते हैं, क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो क्वेश्चंस में दे दिया है, क्वेश्चंस में एक चीज दिया है, क्या दिया है कि पचहत्तर रुपया उधार लेता है तो मूलधन आपका पचहत्तर रुपया हो गया, यानी कि मूलधन पचहत्तर रुपया हो गया। रेट कितना दिया है, रेट दिया है पांच परसेंट, तो पांच बटे सौ। टाइम कितना दिया है छह वर्ष, तो simple Interest कितना हो जाएगा, अब इसको सोल्व करते हैं, डबल जीरो तो कैंसिल नहीं होगा, यानी कि इस तरह से कैंसिल कर देते हैं इसको हम, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर और दो दूनी चार, तीन दूनी छह, अब नहीं कैंसिल होगा, यानी कि तीन तिया नौ पच्चीस पैंतालीस बटे दो, यानी कि साढ़े बाईस रुपया। साढ़े बाईस रुपया क्या हुआ एस आई, तो यहाँ पर साढ़े बाईस रख देंगे, यानी कि पचहत्तर प्लस साढ़े बाईस तो कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा पांच दो सात और सात दो नौ, साढ़े संतानवे रुपया। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर कितना है नाइन, तो ऑप्शन नंबर पहला में दिया है, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दस नंबर।
क्वेश्चन नंबर देखिए दस, सोलह सौ रुपया का साधारण ब्याज दो वर्ष चार महीने में दो सौ बावन रुपया होता है, तो ब्याज की दर प्रति वर्ष कितनी है। सोलह सौ रुपया का मतलब मूलधन कितना दिया है क्वेश्चन में, मूलधन दिया है सोलह सौ रुपया और क्वेश्चन में टाइम क्या दिया है, टाइम दिया गया है दो वर्ष चार महीना। दो वर्ष चार महीना क्या दिया है यहाँ पर, दो वर्ष चार महीना दिया गया है टाइम। तो इसे हम पूरा वर्ष में लिखना चाहते हैं, यानी कि इसे इस तरह से लिख सकते हैं दो पूर्णांक चार बटे बारह, तो चार एकम चार, चार तिया बारह, यानी कि दो पूर्णांक एक बटा तीन वर्ष हो गया। और तीन दूनी छह, एक सात बटा तीन भी इसे लिख सकते हैं, यानी कि सात बटा तीन वर्ष हो गया। और क्वेश्चन में आगे क्या बोला है कि सोलह सौ रुपया का साधारण ब्याज दो वर्ष चार महीने में दो सौ बावन रुपया होता है, मतलब simple Interest दिया है कितना, दो सौ बावन रुपया। क्या पूछा है आपसे क्वेश्चन में पूछा है तो ब्याज की दर प्रति वर्ष कितनी है, रेट पूछा है क्या होगा। तो सा, साधारण ब्याज का फॉर्मूला लिख देते हैं, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। simple Interest कितना है दो सौ बावन रुपया, मूलधन कितना है सोलह सौ रुपया है, रेट आपसे पूछा है और टाइम दिया है कितना, तो सात बटे तीन वर्ष। अब इसको सोल्व करते हैं, डबल जीरो यहाँ कैंसिल हो जाएगा और इसके बाद ये सात से कैंसिल करते हैं, सात एकम सात और ये सत्या इक्कीस, फिर चार और दो सात छह के बयालीस, और उसके बाद चार चौके सोलह, चार नमा छत्तीस। फिर अब तो शायद कैंसिल नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या करना होगा, ये नौ गुना तीन नौ तिया सत्ताईस और ये चार इधर चलेगा बटा में, यानी कि सत्ताईस बटे चार, रेट आपका इतना हो गया। और इसको हम लिख सकते हैं चार छह के चौबीस, तीन शेषफल बचेगा, यानी छह पूर्णांक तीन बटे चार परसेंट। कौन सा ऑप्शन है, दस का देखते हैं, छह पूर्णांक तीन बटा चार परसेंट चौथा नंबर ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर चार इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इलेवन नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए ग्यारह, किस साधारण ब्याज की दर से सात सौ पचास रुपया का मिश्रधन पांच वर्षों में नौ सौ रुपया हो जाएगा। किस साधारण ब्याज की दर से, यानी कि रेट आपसे पूछा है क्या होगा। मूलधन कितना दिया है साढ़े सात सौ रुपया और टाइम कितना दिया है पांच वर्ष। और यहाँ पर क्वेश्चन में इसके आगे क्या दिया गया है अमाउंट, यानी कि मिश्रधन कितना दिया है तो नौ सौ रुपया। तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, साधारण ब्याज निकाल देते हैं। क्या होता है, साधारण ब्याज बराबर मिश्रधन माइनस मूलधन, यानी कि नौ सौ रुपया माइनस साढ़े सात सौ रुपया, तो डेढ़ सौ रुपया आपका क्या हो गया साधारण ब्याज। अब साधारण ब्याज का फॉर्मूला जानते हैं, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय, तो डेढ़ सौ रुपया साधारण ब्याज हो गया। मूलधन कितना साढ़े सात सौ रुपया, रेट आपसे पूछा है और टाइम दिया है पांच वर्ष, तो डेढ़ सौ एकम डेढ़ सौ, डेढ़ सौ पचे साढ़े सात सौ और ये पचे पच्चीस चौके सौ, तो एक गुना चार चार, यानी कि रेट कितना हो गया चार। That means हम बोल सकते हैं कि चार परसेंट आपका कौन सा ऑप्शन है, रेट आपका चार परसेंट हो गया। ग्यारह का कौन सा ऑप्शन में दिया है चार परसेंट, तो ऑप्शन नंबर पहला में, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve.
क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेल्व, तीन पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से किस धन का चार वर्षों में ब्याज सत्तर रुपया हो जाएगा। तो क्वेश्चन में सबसे पहले रेट दिया है तीन पूर्णांक एक बटा दो परसेंट, यानी कि हम इसे बोल सकते हैं तीन दूनी छह एक सात बटा दो, यानी कि साढ़े तीन परसेंट दिया गया है रेट। और आगे बोला है क्वेश्चन में चार वर्षों में ब्याज सत्तर रुपया हो जाएगा, यानी कि टाइम कितना दिया है चार वर्ष, और ब्याज कितना दिया है तो ब्याज दिया है सत्तर रुपया। और क्या पूछा है आपसे क्वेश्चंस में पूछा गया है कि किस धन का, यानी कि मूलधन आपसे पूछा है क्या होगा। तो साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। साधारण ब्याज कितना है सत्तर रुपया, मूलधन पूछा है क्या होगा, रेट दिया है तीन पूर्णांक एक बटा दो परसेंट यानी कि सात बटे दो, और ये गुना एक बटा सौ होगा, और टाइम चार वर्ष है। उसके बाद यहाँ पर सात एकम सात, सात हैं सत्तर कैंसिल करते हैं और ये कैंसिल कर सकते हैं पच्चीस चौके सौ। अब तो कैंसिल नहीं होगा तो पच्चीस दूनी पचास गुना दस यानी कि पांच सौ, मूलधन कितना हो गया पांच सौ रुपया। कौन सा ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर पहला में दिया है पांच सौ रुपया, तो ऑप्शन नंबर पहला ही करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए तेरह, यदि दो हजार पांच सौ साठ रुपये पच्चीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छह महीना के लिए निवेश किया जाता है तथा ब्याज त्रैमासिक आकलित किया जाता है तो मिश्रधन क्या है। ये क्वेश्चन आपका कंपाउंड इंटरेस्ट यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज का हो गया। यहाँ लिख देते हैं ये क्वेश्चन आपका है जो सी आई का है। तो हालांकि चैप्टर ये आपका जो हम करा रहे हैं simple Interest का है, लेकिन एक क्वेश्चन आ गया सी आई का, कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज का। फिर भी यहाँ पर हम बता देते हैं क्वेश्चन में दिया है कि ब्याज त्रैमासिक आकलित किया जाता है, मतलब ब्याज की गणना तिमाही है। यहाँ लिख देते हैं कि ब्याज किस प्रकार से लग रहा है, तो ब्याज की गणना ब्याज की गणना जो हो रही है वो तिमाही हो रही है, मतलब तीन तीन महीना पर हो रहा है। तो जब ब्याज की गणना तिमाही रहती है तो क्या करते हैं, सभी लोग जानते हैं कि जो रेट रहता है, जो भी रेट रहता है उसको चार से हम क्या करते हैं, उसमें चार से भाग देते हैं और टाइम में चार से गुना करते हैं। तो रेट दिया है क्वेश्चन में कितना दिया है पच्चीस परसेंट है, तो पच्चीस परसेंट को हम क्या करेंगे चार से भाग देंगे, मतलब रेट में चार से भाग दिया जाता है और टाइम में चार से गुना किया जाता है। तो टाइम कितना दिया है छह महीना, तो इसको हम चार से गुना करेंगे। अब ये क्या हो जाएगा, ये ऐसे ही रहने देते हैं, लेकिन टाइम आपका छह चौके चौबीस महीना, यानी कि हम बोल सकते हैं दो वर्ष आपका हो गया, क्या दो वर्ष हो गया टाइम, टाइम कितना हो गया दो वर्ष हो गया। तो देखिए अब ये पच्चीस बटे चार परसेंट को हम भिन्न के रूप में लिखना चाहते हैं तो क्या होगा, पच्चीस बटे चार गुना एक बटा सौ यानी कि पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, तो एक बटा सोलह हो गया ना। यानी कि अब देखिए मूलधन और यहाँ पर अमाउंट का रेशियो लिखते हैं। सोलह रुपया आपका मूलधन है, एक रुपया ब्याज है, मतलब सत्रह रुपया आपका मिश्रधन हो गया एक वर्ष के लिए। तो यहाँ पर दो वर्ष के बारे में बात किया है, तो फिर सोलह और सत्रह that means यहाँ पर एक वर्ष और एक वर्ष दो वर्ष के लिए हो गया। अब सोलह गुना सोलह तो दो सौ छप्पन और ये सत्रह गुना सत्रह तो दो सौ नवासी। क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा गया है, क्या पूछा है, यदि दो हजार पांच सौ साठ रुपया पच्चीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छह महीना के लिए निवेश किया जाता है तथा ब्याज त्रैमासिक आकलित किया जाता है तो मिश्रधन क्या है। मिश्रधन यानी कि अमाउंट पूछा है, दो सौ नवासी रेशियो का वैल्यू क्या होगा जो पूछा है। और क्वेश्चन में जो दिया है यदि दो हजार पांच सौ साठ रुपया यानी कि ये आपका क्या है, प्रिंसिपल यानी कि मूलधन है दो हजार पांच सौ साठ रुपया, यहाँ मूलधन कितना है दो सौ छप्पन रुपया, तो दो सौ छप्पन रेशियो का वैल्यू दिया है दो हजार पांच सौ साठ रुपया, ये क्वेश्चंस में दिया है, गिवन इन the questions, यानी कि मूलधन दिया है दो हजार पांच सौ साठ रुपया, तो मिश्रधन पूछा है क्या होगा, तो दो सौ छप्पन रेशियो का वैल्यू पच्चीस सौ साठ है, तो एक रेशियो का वैल्यू दस हुआ, यानी कि दो सौ छप्पन में दस से गुना करने पर दो हजार पांच सौ साठ होता है, तो दो सौ नवासी में भी दस से गुना करना होगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अमाउंट कितना हो जाएगा अट्ठाईस सौ नब्बे रुपया। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर जो दिया गया है ये अट्ठाईस सौ नब्बे रुपया ऑप्शन नंबर चार में, तो ऑप्शन नंबर चार इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं चौदह नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए चौदह, पांच हजार रुपया पर पांच परसेंट वार्षिक दर से पांच वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है पांच हजार रुपया, मूलधन आपका कितना हुआ पांच हजार रुपया, रेट कितना दिया है पांच परसेंट यानी कि पांच बटा सौ, टाइम कितना दिया है पांच वर्ष, डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, पचे पच्चीस पचे पच्चीस से, और ये जीरो यानी कि बारह सौ पचास रुपया आपका हो गया simple Interest. ये कौन सा ऑप्शन में है, क्वेश्चन नंबर कितना है चौदह है, तो ऑप्शन नंबर दूसरा में दिया है बारह सौ पचास रुपया, ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर, आठ सौ रुपया तीन वर्षों में साधारण ब्याज की दर से नौ सौ बीस रुपया हो जाती है, यदि ब्याज की दर तीन परसेंट बढ़ा दी जाए तो राशि क्या होगी, यानी कि न्यू अमाउंट नया मिश्रधन क्या होगा जो आपसे पूछा है। तो ऐसे प्रश्न को बनाने का बेस्ट अप्रोच क्या होता है, तो न्यू अमाउंट बराबर यानी कि जो आपसे पूछा है क्वेश्चन में, न्यू अमाउंट कहने का अर्थ हुआ नया मिश्रधन क्या होता है, तो नया मिश्रधन बराबर होता है पुराना मिश्रधन मतलब ओल्ड अमाउंट प्लस मूलधन का आरटी परसेंट। यानी कि अब देखिए ओल्ड अमाउंट कितना है तो नौ सौ बीस रुपया, यानी कि पुराना मिश्रधन है नौ सौ बीस रुपया प्लस मूलधन का आरटी परसेंट, मतलब यहाँ पर आपको साधारण ब्याज लिखना है। तो देखिए क्वेश्चन में दिया है कि मूलधन कितना है, मूलधन है आठ सौ रुपया और तीन वर्षों में आपका साधारण ब्याज की दर से नौ सौ बीस रुपया हो जाती है, ब्याज की दर तीन परसेंट बढ़ा दी जाती है, तो ब्याज की दर तीन परसेंट से बढ़ा दी जाती है, यहाँ क्वेश्चन में तीन वर्ष दिया है मतलब तीन तीन नौ परसेंट बढ़ा दी जाएगी। That means हम बोलेंगे कि मूलधन कितना था आठ सौ रुपया, तो आठ सौ का नौ परसेंट। यहाँ पर क्या लिखेंगे, आठ सौ का नौ परसेंट। ये डायरेक्ट आपको यहाँ करना है, परसेंट से दो जीरो कैंसिल होता है, यानी कि नौ सौ बीस प्लस आठ नौ बहत्तर, तो कितना हो जाएगा सत्तर बीस नब्बे और दो बानवे, यानी कि नौ सौ बानवे रुपया। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, ऑप्शन नंबर पहला में दिया है, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। ये हुआ मेथड फर्स्ट, यहाँ पर हम लिख देते हैं मेथड फर्स्ट। मेथड सेकेंड भी यहाँ पर हम बता देते हैं। मेथड सेकेंड देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, आठ सौ रुपया तीन वर्षों में साधारण ब्याज की दर से नौ सौ बीस रुपया हो जाती है, यानी कि मूलधन आठ सौ रुपया, मिश्रधन नौ सौ बीस रुपया। तो सबसे पहले साधारण ब्याज निकालेंगे, क्या होता है, मिश्रधन माइनस मूलधन, यानी कि नौ सौ बीस रुपया माइनस आठ सौ रुपया, तो साधारण ब्याज कितना हो गया एक सौ बीस रुपया। और यहां से आप दर निकाल देंगे, तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। साधारण ब्याज कितना हो गया एक सौ बीस रुपया, मूलधन कितना है आठ सौ रुपया, रेट आपको निकाल लेना है और टाइम कितना दिया है तो तीन वर्ष। अब इसको सोल्व करते हैं, डबल जीरो कैंसिल होगा, चालीस दिया बीसा से और आठ पचे चालीस, that means rate आपका कितना हो गया पांच परसेंट। तो न्यू रेट यानी कि नया दर कितना होगा जो सबसे पहले निकाल लेना है, तो तीन परसेंट बढ़ा दी जाती है दर, तो यहाँ पर पांच परसेंट आया है तो पांच परसेंट प्लस तीन परसेंट यानी कि नया दर आपका कितना हो गया आठ परसेंट हो गया। अब देखिए यहाँ पर से एस आई सबसे पहले निकालेंगे तो क्या होगा, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो कितना है मूलधन, मूलधन आपका है आठ सौ रुपया दिया है क्वेश्चन में, दर कितना नया हो गया जो दर आपका आठ परसेंट यानी कि आठ बटा सौ, और टाइम तो पहले वाला ही रहेगा यानी कि तीन वर्ष, तो डबल जीरो कैंसिल होगा, आठी अठी चौसठ दिया एक सौ बानवे रुपया क्या हो गया, एक सौ बानवे रुपया आपका हो गया साधारण ब्याज। अमाउंट क्या हो जाएगा, मिश्रधन बराबर होता है मूलधन प्लस साधारण ब्याज, मूलधन आपका आठ सौ और साधारण ब्याज एक सौ बानवे यानी कि नौ सौ बानवे रुपया आपका कौन सा ऑप्शन है, नौ सौ बानवे रुपया है जो ऑप्शन नंबर एक में दिया था, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए सोलह, एक धनराशि पर छह वर्ष के अंत में ब्याज उस धनराशि का तीन बटा आठ भाग है, लगाई गई प्रतिशत ब्याज की दर क्या थी, ये आपसे पूछा है। तो यहाँ देखिए क्या दिया है, एक धनराशि पर छह वर्ष के अंत में यानी कि टाइम कितना दिया गया है, टाइम दिया गया है छह वर्ष, और यहाँ देखिए एक लाइन लिखा है ब्याज उस धनराशि का तीन बटा आठ है, ब्याज उस धनराशि का तीन बटा आठ है, कहने का मतलब धनराशि हुआ कितना, मूलधन हुआ कितना, मूलधन आपका हो गया आठ, तो यहाँ पर ब्याज कितना होगा तीन होगा। और क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है, रेट क्या होगा जो आपसे ये पूछा है। तो सभी लोग जानते हैं कि साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुना दर बटा सौ गुना समय। तो साधारण ब्याज है तीन, मूलधन आठ, रेट आपसे पूछा है और टाइम कितना है छह वर्ष। तो यहाँ पर तीन दूनी छह कैंसिल करेंगे, उसके बाद यहाँ पर कैंसिल करते हैं, दो चौके आठ, पच्चीस चौके सौ, यानी कि दो दूनी चार बटा पच्चीस, इधर आएगा तो पच्चीस बटा चार हो जाएगा, यानी कि रेट आपका कितना हो गया तो छह पूर्णांक एक बटा चार परसेंट। कौन सा ऑप्शन है? सोलह का ऑप्शन नंबर दूसरा में दिया है, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, पैंतीस सौ रुपया का पांच जनवरी से इकतीस मई उन्नीस सौ चौवन तक छह परसेंट की दर से ब्याज क्या है। मूलधन कितना दिया है पैंतीस सौ रुपया, हमने यहाँ पर लिखा मूलधन कितना है पैंतीस सौ रुपया, और टाइम आपको ध्यान से लिखना होगा। क्वेश्चन में दिया है पांच जनवरी से इकतीस मई उन्नीस सौ चौवन तक, यानी कि पांच जनवरी उन्नीस सौ चौवन से इकतीस मई उन्नीस सौ चौवन तक आपको टाइम लिखना है। तो पांच जनवरी, जनवरी में पूरा इकतीस दिन होता है, तो पांच जनवरी से लेना है, यानी कि इकतीस में से पांच आपको घटा देना है। तो इकतीस में से पांच घटाएंगे मतलब ये कितना हो जाएगा, तो चाहे तो आप यहां लिख सकते हैं डायरेक्ट, ये आपका छब्बीस दिन हो गया प्लस फिर ये जनवरी हो गया, मई तक आपको जाना है। तो यहाँ पर क्या है उन्नीस सौ चौवन है, तो उन्नीस सौ चौवन है जो चार से कैंसिल नहीं होता है, तो ये आपका क्या हुआ ऑर्डिनरी ईयर यानी कि साधारण वर्ष। तो साधारण वर्ष में कितना होता है सभी लोग जानते हैं अट्ठाईस दिन का ही होता है फरवरी, तो यहाँ पर हम अट्ठाईस लिखेंगे। उसके बाद मार्च इकतीस दिन का होता है, अप्रैल तीस दिन का होता है, मई दिया है क्वेश्चन में इकतीस मई तक लेना है, तो इकतीस आपको लिखना होगा। अब इसको जोड़ेंगे तो कितना होगा, छह आठ चौदह एक पंद्रह और जीरो यानी पंद्रह और एक सोलह का छह बाकी एक, फिर तीन तीन छह तीन नौ दो ग्यारह और दो तेरह, फिर से देखते हैं दो दो चार और तीन तीन नौ यानी कि नौ चार तेरह और बाकी एक चौदह, एक सौ छियालीस हुआ, एक सौ छियालीस दिन हुआ। इसको वर्ष में कर देते हैं तो क्या हो जाएगा एक सौ छियालीस बटे कितना होगा तीन सौ पैंसठ, इतना वर्ष हो गया। तो तिहत्तर दूनी एक सौ छियालीस, तिहत्तर पचे तीन सौ पैंसठ यानी कि दो बटा पांच क्या हो गया वर्ष हो गया। ठीक है, अब क्वेश्चंस पढ़ते हैं फिर से। पैंतीस सौ रुपया का पांच जनवरी उन्नीस सौ चौवन से इकतीस मई उन्नीस सौ चौवन तक छह परसेंट की दर से ब्याज क्या है, मतलब यहाँ पर तो रेट दे दिया है, कितना दिया है छह परसेंट, और ब्याज पूछा है तो सभी लोग जानते हैं क्या होता है, ब्याज बराबर होता है मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। तो देखिए मूलधन कितना है पैंतीस सौ रुपया है और रेट कितना है छह परसेंट यानी कि छह बटा सौ, टाइम कितना है दो बटा पांच वर्ष। डबल जीरो पहले कैंसिल कर देते हैं, पांच एकम पांच, पांच सत्ते पैंतीस, अब तो कैंसिल नहीं होगा तो छह दूनी बरसते चौरासी, चौरासी रुपया ब्याज होगा। कौन सा ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर पहला में दिया है चौरासी रुपया, तो ऑप्शन नंबर पहला ही इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है। ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर टाइम निकालने के लिए स्पेशल केस दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अठारह नंबर।
क्वेश्चन नंबर देखिए अठारह है। आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कौन सा धन चार वर्ष में छियासठ सौ रुपया हो जाएगा। यानी कि सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है कि आठ परसेंट आपका क्या है, रेट है, लिख देते हैं रेट कितना दिया है आठ परसेंट, और मूलधन आपसे पूछा है कौन सा धन, यानी कि मूलधन आपसे पूछा गया है आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कौन सा धन चार वर्ष में छियासठ सौ रुपया हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन में टाइम कितना दिया है चार वर्ष, और छियासठ सौ रुपया हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कौन सा धन, मतलब कितना रुपया की धनराशि चार वर्ष में छियासठ सौ रुपया हो जाएगी। हो जाना का अर्थ अमाउंट यानी कि मिश्रधन होता है, तो यहाँ पर मिश्रधन कितना दिया है छियासठ सौ रुपया। तो देखिए इसका बेस्ट अप्रोच क्या होगा, तो सबसे पहले आठ परसेंट की दर से आठ परसेंट की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा परसेंटेज में, तो रेट इंटू टाइम यानी कि आठ चौके बत्तीस परसेंट, सभी लोग इतना जानते होंगे। तो अमाउंट कितना हो जाएगा, अमाउंट यानी कि मिश्रधन बराबर मूलधन प्लस ब्याज होता है, मूलधन अपने आप में सौ परसेंट होती है और ब्याज कितना हो गया आठ परसेंट की दर से चार वर्ष का, तो आठ चौके बत्तीस परसेंट आपका ब्याज हो गया, सौ परसेंट मूलधन तो सौ परसेंट प्लस बत्तीस परसेंट यानी कि एक सौ बत्तीस परसेंट आपका क्या हो गया अमाउंट। अमाउंट कितना हो गया एक सौ बत्तीस परसेंट। यह अमाउंट कितना दिया है छियासठ सौ रुपया, that means एक सौ बत्तीस परसेंट का वैल्यू छियासठ सौ रुपया, तो एक परसेंट का वैल्यू कितना होगा छियासठ सौ बटे एक सौ बत्तीस। आपसे क्या पूछा है मूलधन क्या होगा, यानी कि सौ परसेंट का वैल्यू क्या होगा जो पूछा है, तो सौ परसेंट का वैल्यू निकाल दीजिए क्या होगा छियासठ सौ बटे एक सौ बत्तीस गुने सौ, छियासठ एकम छियासठ और ये डबल जीरो, छियासठ दूनी एक सौ बत्तीस, पचास दूनी सौ, पचास गुना ये सौ, तो कितना हो गया ये आपका मूलधन हो गया पांच हजार रुपया। कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर कितना है अठारह, ऑप्शन नंबर दिया गया है दूसरा में, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं उन्नीस नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए उन्नीस, दिनेश पांच परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर छह वर्ष के लिए ऋण लेता है। यदि कुल ब्याज बारह सौ तीस रुपया दिया गया हो तो बताएं कि मूल राशि कितनी है, यानी कि साधारण ब्याज दिया है कितना बारह सौ तीस रुपया, मूल राशि यानी कि मूलधन आपसे पूछा है क्या होगा, छह वर्ष यानी कि टाइम दिया है, पांच परसेंट रेट दिया है। तो सबसे पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। यहाँ बारह सौ तीस रुपया क्या होता है कुल ब्याज, यानी कि बारह सौ तीस रुपया है साधारण ब्याज। मूलधन पूछा गया है क्या होगा, रेट दिया है कितना पांच परसेंट यानी कि पांच बटे सौ, और टाइम कितना दिया है छह वर्ष। अब इसको सोल्व करेंगे तो बीस पच्चीस सौ, तीन दूनी छह, दस दूनी बीस, तीन से कैंसिल करते हैं इकतालीस तिया एक सौ तेईस, चार सौ दस गुना दस करते हैं यानी कि मूलधन कितना हो गया इकतालीस सौ। तो इकतालीस सौ रुपया कौन सा ऑप्शन है, उन्नीस का ऑप्शन नंबर एक में दिया है इकतालीस सौ, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। अब बीस नंबर के क्वेश्चन देखते हैं। किसी धनराशि पर साधारण ब्याज तीन वर्षों में उस धनराशि का एक बटा दो गुना हो जाता है, वार्षिक ब्याज की दर क्या है? उस धनराशि का एक बटा दो गुना हो जाता है। क्या लिखा है क्वेश्चन में, किसी धनराशि का साधारण ब्याज तीन वर्षों में, यानी कि टाइम कितना दिया है तीन वर्ष। और यहाँ देखिए क्या बोला गया है, साधारण ब्याज तीन वर्षों में उस धनराशि का एक बटा दो गुना हो जाता है। सभी लोग ये जानते होंगे कि उस धनराशि का एक बटा दो मतलब धनराशि कितना है दो, यहाँ पर धनराशि कहने का मतलब मूलधन कितना है दो। और क्वेश्चन में बोला है कि साधारण ब्याज उस धनराशि का एक बटा दो गुना हो जाता है, यानी कि साधारण ब्याज कितना है एक। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा है वार्षिक ब्याज की दर क्या है, यानी कि रेट आपसे पूछा है क्या होगा। तो देखिए साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर बटा सौ गुना समय लिखेंगे। साधारण ब्याज एक हो गया, मूलधन कितना दो है, रेट कितना है, रेट आपसे पूछा है, और टाइम कितना है तीन वर्ष। तो पचास दूनी सौ, यहाँ पर पचास, एक गुना पचास पचास, और तीन इधर आएगा पचास बटा तीन, यानी कि रेट हो गया पचास बटा तीन, जिसे हम बोल सकते हैं सोलह पूर्णांक दो बटा तीन, यानी सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट कौन सा ऑप्शन है। बीस का देखते हैं, ऑप्शन नंबर चार है, तो ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इक्कीस नंबर। क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेंटी वन, किसी धनराशि पर सरल ब्याज कॉमा मूलधन का एक बटा नौ है व वर्षों की संख्या कॉमा वार्षिक दर प्रतिशत के बराबर है, वार्षिक दर परसेंट क्या है, यानी कि रेट और टाइम आपस में इक्वल है। यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है ब्याज मूलधन का एक बटा नौ है, तो सबसे पहले यहाँ पर यह फॉर्मूला आपको आना चाहिए। जब क्वेश्चन में ये दिया रहे when given in the questions simple interest बराबर क्या रेट, ये आपके प्रश्न में जब दिया रहे तो इसके बराबर क्या होता है, रेट बराबर टाइम बराबर क्या होता है, तो ये होता है ब्याज बटे मूलधन। क्या होता है, ब्याज बटे मूलधन और गुना सौ का स्क्वायर रूट। ये आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है। तो क्या पूछा है आपसे, क्वेश्चन ने पूछा है रेट पूछा है, तो रेट बराबर सिर्फ हम लिखेंगे ये, यानी कि ब्याज बटा मूलधन क्वेश्चन में दिया है कितना है, ये दिया है एक बटा नौ, तो यहाँ एक बटा नौ लिखेंगे और ये गुना सौ। तो देखते हैं एक का वर्गमूल एक, नौ का वर्गमूल तीन, सौ का वर्गमूल दस, तो दस बटा तीन मतलब तीन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट। कौन सा ऑप्शन है, तीन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट तीसरा नंबर ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर हो गया। यानी कि रेट कितना हो गया तीन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट, और टाइम अगर जो पूछेगा तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन वर्ष होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू।
क्वेश्चन नंबर देखिए बाईस। किसी धन पर तीन वर्ष में साधारण ब्याज चौदह परसेंट वार्षिक की दर से दो सौ पैंतीस रुपया बीस पैसा है तो मूलधन क्या है? तो सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए साधारण ब्याज क्या होता है, मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय। साधारण ब्याज दिया है दो सौ पैंतीस रुपया बीस पैसा, तो मूलधन आपसे पूछा है, रेट कितना है चौदह परसेंट और टाइम कितना है तीन वर्ष। डेसिमल हटाते हैं और एक जीरो से एक जीरो कैंसिल करते हैं, फिर सात से कैंसिल करते हैं, सात दूनी चौदह, सत्तिया इक्कीस, फिर दो और पांच यानी कि फिर सत्तिया इक्कीस, चार और दो, सात छह के बयालीस, और इसको हम क्या करते हैं अब तीन से कैंसिल कर देते हैं, तो ग्यारह तिया तैतीस, दो तिया छह, और इसको हम दो से कैंसिल करते हैं, छप्पन दूनी एक सौ बारह। अब तो कैंसिल नहीं होगा तो दस गुना छप्पन यानी कि पांच सौ साठ। मूलधन कितना हो गया पांच सौ साठ रुपया। कौन सा ऑप्शन है? बाईस का देखते हैं, पांच सौ साठ रुपया दूसरा नंबर ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर। देखिए क्या है क्वेश्चन। श्रीमती माथुर ने एक ऐसे बैंक से सोलह हजार रुपया ऋण लिया, मतलब मूलधन सोलह हजार रुपया हो गया। जितना रुपया ऋण लेगा, जितना रुपया उधार लेगा, कर्ज लेगा, वो मूलधन हो जाता है। तो सोलह हजार रुपया ऋण लिया, जो दस परसेंट वार्षिक ब्याज लेता है। यदि वह दो वर्षों बाद धन वापस कर देती है तो उसे कितना ब्याज चुकाना पड़ेगा। डायरेक्ट हम बना देते हैं, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुना दर बटे सौ गुना समय होती है। तो साधारण ब्याज निकालते हैं, मूलधन क्या है सोलह हजार रुपया ऋण लेता है तो सोलह हजार रुपया आपका हो गया मूलधन। रेट दिया है कितना दस परसेंट, तो दस बटा सौ। टाइम दिया है दो वर्षों के बाद वह चुकाता है, तो टाइम दो वर्ष हो गया। अब एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये भी एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, और सोलह सौ दूनी बत्तीस सौ, यानी कि साधारण ब्याज बत्तीस सौ रुपया। कौन सा ऑप्शन दिया है तेईस का ऑप्शन नंबर दूसरा में, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फोर नंबर। क्या है क्वेश्चन ट्वेंटी फोर? गीता एक साहूकार से पांच वर्ष के लिए नौ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से पंद्रह सौ रुपया उधार लेती है। पांच वर्ष पश्चात उसे साहूकार को कितनी धनराशि चुकानी पड़ेगी? कितनी धनराशि चुकानी पड़ेगी? That means आपसे क्या पूछा है, अमाउंट पूछा है। अमाउंट यानी कि आपसे मिश्रधन पूछा है, क्या होगा? तो मिश्रधन जानते हैं क्या होता है, मिश्रधन जो होता है वो मूलधन प्लस ब्याज होता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चंस में दिया है नौ परसेंट की दर से पांच वर्ष के लिए, तो simple Interest कितना हो जाएगा, नौ पच्चीस पैंतालीस परसेंट हो जाएगा। तो अमाउंट कितना हो जाएगा, मूलधन प्लस ब्याज, मूलधन सौ परसेंट प्लस ब्याज पैंतालीस परसेंट यानी कि एक सौ पैंतालीस परसेंट आपका क्या हो गया अमाउंट। एक सौ पैंतालीस परसेंट का वैल्यू क्या होगा जो पूछा है क्वेश्चंस में दिया है, पंद्रह सौ रुपया उधार लेती है तो मूलधन आपका पंद्रह सौ यानी कि सौ परसेंट का वैल्यू कितना हो गया पंद्रह सौ, तो एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा पंद्रह सौ बटा सौ यानी कि कितना हो गया, तो पंद्रह रुपया हो गया। तो एक सौ पैंतालीस परसेंट का वैल्यू कितना होगा, पंद्रह गुना एक सौ पैंतालीस, गुना कर देते हैं, पंद्रह पचे पचहत्तर के पांच, बाकी सात, पंद्रह चौके साठ और सात सड़सठ के साथ बाकी छह, पंद्रह कम पंद्रह और बाकी छह, पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस सौ पचहत्तर रुपया कौन सा ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, ये आपका दिया गया है इक्कीस सौ पचहत्तर रुपया, चौथा नंबर ऑप्शन, तो ऑप्शन नंबर चार इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव।